ओम शांति। जो जितना त्याग करता है, तपस्या उतनी ही सहज हो जाती है। हमारा त्याग स्थूल भी है, लेकिन सूक्ष्म ज़्यादा है। स्थूल त्याग में कर्मेंद्रियों के रसों के त्याग, उल्टे सुलटे खान पान का त्याग, संपूर्ण व्यसनों का त्याग। लेकिन जो सूक्ष्म त्याग हैं, उसमें कहीं हमारी अवगुणी दृष्टि तो नहीं है, उसका त्याग। कहीं हमें परचिंतन तो नहीं चलता, उसका त्याग। दैहिक दृष्टि तो नहीं है, हम सोल कॉन्शियस होकर रहते हैं, ये सब हमारे सूक्ष्म त्याग हो जाते हैं। मन भटकता तो नहीं, इम्प्योर कामनाएँ तो मन में नहीं रह गई हैं। इन सब का सूक्ष्म त्याग करते करते हमारी तपस्या सहज होने लगती है। हमें अपनी तपस्या के चार्ट को भी चेक करना है और त्याग के चार्ट को भी चेक करना है। लेकिन हमें एक बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि हमारा त्याग केवल त्याग लोगों को दिखाई न दे, लेकिन त्याग के साथ भाग्य भी दिखाई दे कि इन्हें बहुत बड़ा भाग्य प्राप्त हुआ है। वो भाग्य की खुशी और भाग्य की चमक, रौनक हमारे चेहरों पर रहनी चाहिए। अर्थात त्याग के बाद हमें बहुत प्राप्तियाँ हुई हैं, वो प्राप्तियाँ हमारे चेहरे और मस्तक से झलकनी चाहिए। ऐसा ना लगे लोगों को कि यहाँ आकर बहुत त्याग करना पड़ता है, सूखा त्याग है। कई लोग त्याग करके थोड़े परेशान भी होते हैं। मान लो घर छोड़कर सेवा में लग गए, फिर घर की याद आ रही है, घर की चिंताएँ खींच रही हैं, तो वो त्याग उन्हें परेशान करता है। किसी ने और किसी छोटी मोटी चीज़ का त्याग कर दिया, फिर वो चीज़ उनको आकर्षित कर रही है, तो चेहरे पर प्राप्तियों की झलक दिखाई नहीं देती। तो हम अपने त्याग की एक लिस्ट बना लें, मुझे इस इस तरह का त्याग करना है। आप चाहें तो लिख लें सारी लिस्ट और चेक करें। तपस्या बहुत बड़ी चीज़ है। तपस्या का अर्थ है जो अशरीरीपन है, आत्मिक दृष्टि है, स्वमान है, बाबा की याद है, उसका बार बार अभ्यास करना, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करना।
अंतर्मुखी रहना, मन को एकाग्र करना सबसे बड़ी तपस्या। पवित्रता को बिल्कुल परफेक्शन की ओर ले चलना, सूक्ष्म बना देना सबसे सुंदर तपस्या है हमारी। देह के भान को पूरी तरह भुला देना सबसे गहन तपस्या है और बाबा के स्वरूप पर बुद्धि को स्थिर कर लेना ये तो सबसे बड़ी तपस्या है। तो हम तपस्या के मार्ग पर हैं और बिना तपस्या के हमें लक्ष्य सिद्धि तो प्राप्त होगी नहीं, इसलिए तपस्या पर विशेष अटेंशन देना है, क्योंकि इस योग साधना से ही हमारे विकर्म विनाश होंगे, इस योग साधना से ही हम लाइट हाउस बनेंगे, इस योग साधना से ही हमारी कर्मेंद्रियां शीतल होंगी और हम शिव बाबा के बहुत समीप पहुंचेंगे, उसकी छत्र छाया का अनुभव करते रहेंगे। वो हमारे साथ रहता है, वो हमारी स्थिति में आ जाएगा, साक्षी भाव भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि योग अभ्यास बहुत बढ़ाने से हमारी बुद्धि बहुत रिफाइन होने लगती है और रिफाइन और डिवाइन बुद्धि ही ज्ञान की सूक्ष्मता को कैच कर सकती है। हम समय की सूक्ष्मता को भी कैच कर सकेंगे। तो तपस्या को भी चेक करें कि हमारी तपस्या में कौन-कौन सी हमारी कमजोरियां बाधक हैं। हम आलस में रहते हैं, अलबेले हैं, कुछ करना नहीं चाहते या कुछ करने की उमंग उत्साह हमारे दिल में है। हम व्यर्थ सुनते ज़्यादा हैं, नेट पर ज़्यादा रहते हैं। भले ही आप नेट पर अच्छी चीज़ भी देखें, लेकिन उसका ब्रेन पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, जो योग युक्त होने में कठिनाई पैदा करता है। तो अपने त्याग की बहुत अच्छी लिस्ट बनाएं, तपस्या पर बहुत ध्यान दें, तो हमारा त्याग भरा जीवन हमें तेजस्वी बनाएगा। हमारी तपस्या हमें लाइट हाउस माइट हाउस बनाकर विश्व कल्याण में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगी, अदा करवाएगी। तो बहुत सुंदर गाइडेंस हमें मिली है भगवान की, उसे फॉलो करते हुए हम निरंतर त्याग और तपस्या के मार्ग पर अग्रसर रहें। ओम शांति।